सब्सक्राइब किजिए इन्फोर्मेशन कलेक्शन चैनल को साथ ही दोस्तो बेल आइकन पे भी क्लिक कर लिजे ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले थन्यवाद पूरी जनकारी में के लिए बने रहे इस वीडियो में वीडियो सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कर लिजे ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे चलिए वीडियो सुरू करते हैं और डीटेल में बताता हूं जैसे कि दोस्तों बता में आपको 8 चैनल स्पोर्ट्स के देखने को मिलने वाले हैं कौन-कौन सा चैनल है कितने रुपे का है उसका प्रज़ेटेशन में आने अगले क्लिप में आपको दिखाता हूं जैसे कि देख सकते हैं Tata's के DTS के चार पैकेज लाँज करा था जिसमें दो पैकेज आपके सामने हैं Star Mini English और Sports Mini Hindi Sports Mini English में दोस्तों इसका प्राइस 78 रुपया 23 परिसा है इसमें अगर आप लेते हैं तो यहां पर आठ चैनल आपको देखने को मिलते हैं जिसके बुके का प्राइस रखा गया है 78 रुपीज जिसमें सोनी का है Star का बुके रखा हुआ है और वन स्पोर्ट जो चैनल है 21 मास से ओफियर होने जा रहा जिसवे सब चैनल को सामिल नहीं किया गया है तो 78 रुपे में आपको दो स्टेंडर डेफिनेशन का बुके मिल जाते हिंदी और इंगलिस के लिए इसके साथ साथ दोस्तो हाई डेफिनेशन का भी पैकेज बनाया गया है जैसे कि आप देख सकते हाँ पे हिंदी और इंगलिस का दोनों के लिए शोट्स मीनी इंगलिस HD शोट्स मीनी हिंदी-hdesung का बुके बनाया गया है जिसका प्राइसें सोथ 152 पैशा को रखें क्या है इसमें आपको स्टार स्पोर्ट Surprise ऑन CH में संब हेजिने स्वें गारशेर नां襄 बवात करने इंदी वालिंवीं है une आपको इसमें एक स्टार्वाइब देखने को मिल जाता है तो बेसिक डिफरेंस इंग्लिज और हिंदी का कॉंबनेशन के साथ स्टार ने बुके बना दिया अपने सस्क्राइबरों के लिए तो यह दोस्तों सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए बुके डिजाइन किया गया है आपने इस वीडियो क्लिप में देखा कि टाटास का डिटेज के चार्ज जो पैकेज है स्टेंडर डिफिनेशन के पैकेज 78.23 प्लस 18 परसंट जीस्टी के है और ही हाई डिफिनेशन का पैकेज 114 स्टेंडर डिफिनेशन के अगर आप बुके लेते हैं तो पूरे शैनल देखने को मिल जाएंगे ऐगर हाई डेफिनेशन के चैनल लेते हैं तो हैं एचह मोंगे निक दिया हुआ है जहां पिक व कर सकते हैं तैक्कि बच वाचिंटियो सब्सक्राइब किजिए इन्फोर्मेशन कलेक्शन चैनल को साथ ही दोस्तो बेल आइकन पे भी क्लिक कर लिजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले थन्यवाद